Hey guys, welcome back to the session. आज हम बात करने वाले हैं उड़ान AFCAT PRACTICE BATCH 2022 की, जिसमें हम क्या करने वाले हैं, प्रैक्टिस करेंगे अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की। जो भी हमारे PYQ है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, उनकी प्रैक्टिस करेंगे और इसके थ्रू हम पूरे सिलेबस को जो है वो कवर करेंगे। तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को दूसरे दोस्तों के पास भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी आकर के इस प्रैक्टिस सेट को लगा सके और प्रैक्टिस कर सके, क्योंकि ये PYQs है और काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं। तो आज मैं बात करूँ तो आज हम देखने वाले हैं ज्योग्राफी के सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर, बात करें तो ATMOSPHERE की, जिसे हमें जानना ज़रूरी है और इसके ऊपर हम टेन PYQs करने वाले हैं। तो प्लीज़ आप सेशन को कंप्लीट वॉच ज़रूर कीजिएगा और जैसा भी आपका फीडबैक होता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन आता है वो क्या होता है, तो which gas has the highest concentration in the atmosphere, मतलब कि कौन सी ऐसी गैस है जिसका ATMOSPHERE में सबसे ज़्यादा जो है वो कंसंट्रेशन है, सर्वाधिक कंसंट्रेशन है। अगर ऑप्शंस की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए बोल रहा है ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर बी जो है वो बोल रहा है carbon dioxide, option number C जो है वो है हाइड्रोजन और ऑप्शन नंबर डी जो है वो है नाइट्रोजन। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है आपको पोल दिख रहा होगा तो पोल पे अपना आंसर जो है वो मार्क कर दीजिएगा। इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा नाइट्रोजन। अब नाइट्रोजन इसका आंसर हुआ, ये तो बात आपको पता चल गई, लेकिन इसके लिए एक ट्रिक है, उस ट्रिक को आप अपने दिमाग में रखिएगा। आप ऐसा क्वेश्चन कोई भी होगा उसे आप बिल्कुल सॉल्व कर सकते हैं और वो ट्रिक क्या है, नो एसी। ठीक है, I hope कि आपको ये ट्रिक पता होगी। जो ट्रिक हमारी होती है वो होती है नो एसी। नो का मतलब होता है नाइट्रोजन, ओ का मतलब ऑक्सीजन और सी का मतलब कार्बन। ठीक है, तो ये बेसिकली हमारे क्या है, ऐसे गैसेस हैं जिनकी क्या हो रही है, कंसंट्रेशन सबसे अधिक है। नाइट्रोजन की बात करें तो सबसे अधिक, उससे कम और बाकी सबसे अधिक जो है वो ऑक्सीजन की है और सी से हमारा कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि क्या है ये घटते हुए क्रम में है, यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर में है, तो इसे आप याद कर सकते हैं। ठीक है, I hope कि आपको पहला क्वेश्चन क्लियर रहा होगा। अब आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। तो दूसरा क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, the gases present in the atmosphere that causes green house effect. अब इसमें पूछ रहा है कि कौन सी ऐसी गैसेस हैं जो कि ऑप्शंस में दी गई हैं जो क्या कर रही होती हैं, ग्रीन हाउस गैस जो है वो इफेक्ट कॉज कर रही होती हैं, पैदा कर रही होती हैं। तो इनके कारण, मतलब कि कौन से ऐसे गैसें हैं जिनके कारण ग्रीन हाउस गैस पैदा होती हैं, तो सबसे पहला ऑप्शन है क्या वो carbon dioxide, sulphur dioxide, methane है। तो हमें पता है मीथेन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड नहीं है। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक गलत हो गया। अगर मैं बात करूं नाइट्रस ऑक्साइड बिल्कुल है, वाटर वेपर भी है, लेकिन ऑक्सीजन, ऑक्सीजन थोड़ी ना हो सकता है, तो ऑक्सीजन की वजह से ये भी गलत हो गया। मीथेन हो सकता है, वाटर वेपर हो सकता है, कार्बन डाइऑक्साइड हो सकता है, ये तीनों सही हैं, यानी कि ये हो सकते हैं। यहाँ पर भी ऑक्सीजन है, इसलिए जो हमारा ऑप्शन नंबर डी होगा वो इसका आंसर नहीं होगा, यानी कि हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर नंबर वो सी जो होगा वो राइट आंसर हो जाएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। यानी कि जो हमारा मीथेन है, वाटर वेपर है और कार्बन डाइऑक्साइड है, ये बेसिकली क्या है, ये काफ़ी ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेज जो है वो पैदा करते हैं, कॉजेज इनके थ्रू होते हैं।
तो इसका आंसर जो होगा वो सी ऑप्शन हो जाएगा। I hope कि आपको ये भी क्वेश्चन जो है वो समझ में आया होगा। तो अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि हमारा होता है क्वेश्चन नंबर थर्ड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड में हमसे क्या पूछा गया है, जरा उस चीज़ को भी हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में हमसे पूछा गया है which of following layer of the atmosphere is the ideal flying zone for the aircraft. अब पूछ रहा है कि कौन सी इसमें ऐसी लेयर है जो ATMOSPHERE की है जहां पर हम अपने एयरक्राफ्ट को फ्लाई कर सकते हैं, उड़ा सकते हैं और वो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा आइडियल होता है। तो हमें सभी, हम सभी को पता है कि हमारे ATMOSPHERE में टोटल कितने लेयर हैं। तो अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहला जो हमारा लेयर आता है वो होता है ट्रोपोस्फीयर, उसके ऊपर क्या आता है स्ट्रेटोस्फीयर, उसके ऊपर क्या आता है मीजोस्फीयर, और उसके ऊपर क्या आता है आइनोस्फीयर, और उसके ऊपर क्या आता है एक्सोस्फीयर। ये हमारे क्या है, ये बेसिकली हमारे जो है वो लेयर हैं किस चीज़ के, ATMOSPHERE के। हमें पता है कि जितने भी मौसम संबंधी घटनाएं होती हैं वो इस ट्रोपोपॉज में ही होती है, मतलब कि जो हमारा ट्रोपोस्फीयर है उसमें ही होती है। अगर मैं बात करूँ स्ट्रेटोस्फीयर की तो ये काफ़ी जो है वो शांत एरियाज होता है, यहाँ पर ही हमारे एयरक्राफ्ट जो है वो फ्लाई करते हैं, यहाँ पर ही वो उड़ते हैं। मीजोस्फीयर जो है वो सबसे ठंडा वाला एरिया होता है। आयनोस्फीयर में क्या होता है कि जो हमारे आयन होते हैं वो यहाँ मौजूद होते हैं और इनके थ्रू हमारी जो रेडियो वेव्स होती हैं वो रिफ्लेक्ट होकर के वापस पृथ्वी पर आती है। और एक्सोस्फीयर जो है वो काफ़ी ज़्यादा बाहरी हिस्सा होता है और यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो सबसे अधिक होता है। तो I hope कि अभी ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होगी और आप इसका आंसर जो है वो क्लियर मार्क कर पाए होंगे। इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर। स्ट्रेटोस्फीयर यानी कि समताप मंडल जो है वो क्या होता है, बिल्कुल आइडियल होता है हमारे फ्लाइंग जोन के लिए, जो कि हम क्या करते हैं एयरक्राफ्ट को फ्लाई कराते हैं। ठीक है, I hope कि ये भी क्वेश्चन और इसका आंसर जो है वो आपको क्लियर हुआ होगा। क्वेश्चन नंबर फोर हमसे क्या बोल रहा है, जरा इसको एक बार देख लेते हैं, रीड करते हैं कि क्वेश्चन नंबर फोर हमसे बोल क्या रहा है। इसने पूछा है which type of rainfall occurs due to force upward lift to air upon encountering an upland or mountain. मतलब क्या, इसका मतलब ये है कि मान लो ये हमारी माउंटेन है और ये कोई हमारी क्या आ रही है, हवा आ रही है, और हवा कैसी है, जो पानी लिए हुए है, यानी कि मानसून विंड है। अब ये क्या आई, ये जो है वो पहाड़ से टकराई और पहाड़ से टकराने की वजह से ऊपर चढ़ गई। ऊपर चढ़ने के बाद ये फिर क्या हो गई, हल्की हो गई और हल्की होते ही ये बारिश करने शुरू कर दी। तो ऐसी जो बारिश होती है इस चीज़ को बोला गया है कि ये मतलब क्या हो रही है, मतलब कि ये जो बारिश होती है इस बारिश को हम क्या कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ओरियोग्राफिक रेनफॉल, यानी कि पर्वतीय वर्षा इसे हम बोलते हैं। अगर मैं बात करूं कन्वेंशनल रेनफॉल की, तो कन्वेंशनल रेनफॉल क्या होता है, तो कन्वेंशनल रेनफॉल के लिए आपको सभी को पता होगा, जैसे मान लो ये हमारा तालाब है, ठीक है, तालाब में क्या है, हमारे पानी है और पानी जो है वो क्या होता है, वाटर वेपर बन करके ऊपर की तरफ जाता है जब भी हमारी सनरेज इस पर ओवरहेड होती हैं।
अब ये जब ऊपर जाता है तो ऊपर जाने के बाद ये धीरे-धीरे भारी होता है और भारी होने के बाद ये वापस से क्या होता है, बारिश बन करके नीचे आ जाता है। तो इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, इस चीज़ को हम कन्वेंशनल रेनफॉल बोलते हैं। पर्वत वाला जो मैंने अभी बताया उसको ओरियोग्राफिक रेनफॉल बोलते हैं। साइक्लोन, अ, साइक्लोनिक रेनफॉल क्या होते हैं, जो साइक्लोन की वजह से आते हैं, और जो हमारे फ्रंटियल रेनफॉल हैं ये भी साइक्लोन की ही वजह से आते हैं। तो इस तरीके से हमारे कुछ रेनफॉल भी होते हैं। तो मैंने आपको सारे ही ऑप्शन जो है वो बता दिए। I hope कि ये भी सारे ऑप्शन और जो क्वेश्चंस होंगे वो अभी आपको क्लियर हो रहे होंगे। अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर फाइव की, तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमसे क्या पूछा गया है, which of following is the lower most layer of the atmosphere. तो ये जो आंसर है इसका मैंने इस वीडियो में ही बता दिया था। I hope कि आपने उसे ऑब्जर्व किया होगा और इसका आंसर आप बिल्कुल सही मार्क कर पाएंगे, क्योंकि इसने जो पूछा है वो ये है कि सबसे लोअर मोस्ट लेयर कौन सी होती है। हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा, अ, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, इस तरीके से पढ़ा था। तो उसमें जो हमारे सबसे नीचे की लेयर थी वो क्या थी, ट्रोपोस्फेयर थी। यानी कि हमारा जो आंसर नंबर सी हो जाएगा वो इस क्वेश्चन के लिए काफ़ी सही आंसर हो जाएगा, जो कि बिल्कुल राइट भी है, इसमें कोई आपको संदेह नहीं होना चाहिए। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर सिक्स की, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हमसे क्या पूछ रहा है, इसने पूछा है कि atmospheric brown cloud are found in, मतलब कि जो हमारे ब्राउन मुंडे क्लाउड होते हैं, यानी कि जो ब्राउन क्लाउड होते हैं, भूरे बादल जिन्हें हम कहते हैं, वो ATMOSPHERE की किस लेयर में पाए जाते हैं, इसका क्वेश्चन यही है। तो अभी ये जो टर्म है आपको नया लग रहा होगा, लेकिन ये टर्म कुछ नया है नहीं। बेसिकली बेसिकली ब्राउन क्लाउड किसे बोलते हैं, तो ऐसे क्लाउड जिसके वजह से बारिश होती है, जिसमें धूल के कण पाए जाते हैं, मिट्टी के कण पाए जाते हैं, उन क्लाउड को हम ब्राउन क्लाउड कहते हैं। और हमें पता है कि स्ट्रेटोस्फीयर में तो देखो, स्ट्रेटोस्फीयर में भी बारिश होती है लेकिन काफी कम होती है। ऐसे नहीं कह सकते कि वहां पे क्लाउड फॉर्मेशन नहीं होता, होता है, बिल्कुल कम होता है, लेकिन इसे हम निगलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि केवल और केवल क्लाउड फॉर्मेशन किसमें होता है, ट्रोपोस्फीयर में होता है। तो ब्राउन क्लाउड भी किसमें पाए जाएंगे, हमारे ट्रोपोस्फीयर में ही पाए जाएंगे। और ट्रोपोस्फीयर में क्यों पाए जाएंगे, ताकि हमारे जो, अ, क्लाउड फॉर्मेशन होते हैं, जो धूल के कण होते हैं, जितने भी हमारे, अ, बोल सकते हो धूल मिट्टी के कण होते हैं, वो ट्रोपोस्फीयर में ही होते हैं, तो ट्रोपोस्फीयर में ही पाए जाएंगे ब्राउन क्लाउड, ठीक है। तो I hope कि इसका आंसर भी आपको क्लियर हुआ होगा। हालांकि अगर ये क्लाउड लिखा होता तो आप बिल्कुल राइट आंसर क्लिक कर पाते, लेकिन ब्राउन क्लाउड की वजह से आपको थोड़ी कंफ्यूजन रही होगी, लेकिन उसको भी मैंने बता दिया कि जो ब्राउन क्लाउड होता है उसमें क्या होते हैं, बेसिकली जो हमारे धूल मिट्टी के कण होते हैं उन्हीं को हम ब्राउन क्लाउड यानी कि भूरे बादल बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या होता है, इस चीज़ को जरा पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में हमसे पूछा गया है, जरा इस चीज़ को देखेंगे तो इसने पूछा है who among the following describe the formation of the ozone layer in stratosphere. मतलब कि जो हमारी ओजोन लेयर है वो स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है। इस चीज़ को किसने सबसे पहले जो है वो, अ, बोल सकते हो वर्णन किया था या उसको फॉर्मेशन किया था, बताया था, वो कौन थे, उनका नाम हमें बताना है। तो सबसे पहले मैं आपको बात करूं तो जब भी आप ओजोन लेयर का नाम सुने ना तो एक वैज्ञानिक आपके दिमाग में आना चाहिए, और वे कौन है, हमारे सिडनी चापमैन। सिडनी चापमैन को जो है वो आप बिल्कुल क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि ओजोन से संबंधित जितने भी रिसर्च हुए थे मोस्टली रिसर्च किसने किए थे, सिडनी चापमैन ने किया था। तो ये जो क्वेश्चन है उसका राइट आंसर भी हमारे सिडनी चैपमैन ही हो जाएंगे और इस क्वेश्चन के लिए हमारा जो राइट आंसर बनेगा वो आंसर नंबर सी जो है वो बन जाएगा। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर एट की, तो क्वेश्चन नंबर एट को जरा आप देखिएगा कि क्वेश्चन नंबर एट में हमसे पूछा क्या गया है। ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन है, इसके बारे में भी मैंने आपको इसी वीडियो में बताया है, तो देखा जाए कि आप कितना सही कर पाते हैं। इसने क्वेश्चन क्या पूछा है कि which of following statement about the ionosphere is not correct. ध्यान रखना, इसने पूछा है कि कौन सा कथन सही नहीं है, किसके संबंध में, आयन मंडल के संबंध में। तो आयनोस्फीयर के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, तो एक बार हम कथन को पढ़ लेते हैं, स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले जो हमारी स्टेटमेंट है वो क्या होती है, radio wave transmitted from the earth are reflected back to the earth by the layer. ये तो मैंने वीडियो में ही बताई थी कि जो हमारा आयनोस्फीयर होता है वो क्या करता है कि हमारी जो रेडियो वेव है उसको वो रिफ्लेक्ट करता है, वापस पृथ्वी पर भेजता है। तो ये तो बिल्कुल सही है, यानी कि आंसर नंबर ए तो जो है वो गलत हो ही नहीं सकता। मैंने ये भी बताया था कि जो हमारे आयनोस्फीयर होते हैं उनमें चार्ज पार्टिकल होते हैं, यानी कि जो हमारा आंसर नंबर बी है वो भी बिल्कुल सही है क्योंकि इसमें चार्ज पार्टिकल लिखा है कि इसमें है। ठीक है, अगर मैं बात करूं ऑप्शन नंबर सी की, तो ऑप्शन नंबर सी में क्या है कि it is I, it is ionized by the solar and cosmic radiation. बिल्कुल ये भी सही है क्योंकि यह सौर और ब्रह्मांडीय विकिरण द्वारा आयनित होते हैं, तो बिल्कुल सही है, ये भी हमारा राइट आंसर है। अगर मैं बात करूं तो it is located immediately above the stratosphere, ये गलत है ना मेरे भाई, क्योंकि मैंने क्या किया था, आपको एक चार्ट बनाई थी, उसमें बताया था क्या कि एक हमारी ट्रोपोस्फीयर, ये हमारी स्ट्रेटोस्फीयर, इसके ऊपर मीजोस्फीयर, इसके ऊपर आयनोस्फीयर आता है ना, यानी कि स्ट्रेटोस्फीयर के बाद हमारा क्या है, मीजोस्फीयर है, यानी कि ये डायरेक्टली इसके ऊपर ना होकर के बल्कि ये मीजोस्फीयर के ऊपर है, तो यानी कि हमारा जो रॉन्ग आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा, आंसर नंबर डी हो जाएगा। बाकी हमारे तीनों जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है। I hope कि आपने इस क्वेश्चन को जो है वो राइट अटेम्प्ट किया होगा और आपका जो स्कोर होगा वो भी काफी सही रहा होगा इस क्वेश्चन के लिए। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर नाइन की, तो क्वेश्चन नंबर नाइन हमसे क्या पूछ रहा है, which zone separate troposphere and stratosphere. इस जोन को याद करने का मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं, ट्रिक काफी इजी है, उसके थ्रू आप इसे याद कर पाएंगे। जैसे हमने क्या पढ़ा, सबसे पहले हमारा आता है क्या ट्रोपोस्फीयर, उसके ऊपर हमने क्या पढ़ा स्ट्रेटोस्फीयर, उसके ऊपर हमने क्या पढ़ा मीजोस्फीयर, उसके ऊपर हमने क्या पढ़ा आयनोस्फीयर, और उसके ऊपर क्या पढ़ा हमने एक्सोस्फीयर। ये सारी चीजें हमने पढ़ी। अब ध्यान रखना कि ये जो हमारा ट्रोपोस्फीयर है और ये जो हमारा क्या है स्ट्रेटोस्फीयर है, इनको जो अलग करती है, तो इनके बीच में बाउंड्री बनेगी, वो किसके थ्रू बनेगी, वो नीचे वाले के थ्रू बनेगी। याद रखना कि इनके नीचे वाले का नाम ही इन दोनों के बीच में आएगा, यानी कि यहाँ पर जो हमारी एरिया बनेगी या बाउंड्री बनेगी उसे हम क्या बोलेंगे, ट्रोपोपॉज बोलेंगे। ऐसे यहाँ पर जो बनेगी उसको कहाँ से लिखेंगे, इस एस से लिखेंगे, यानी कि स्ट्रेटोपॉज। यहाँ ऊपर लिखेंगे यानी कि ये जो एम वाला है तो मीजोस्पॉज। तो इस तरीके से हमारे जो नेम दिए गए थे वो दिए गए थे। तो I hope कि अब आपको सारे ही नाम याद करने में कोई तकलीफ नहीं हो रही होगी। अगर आपको ये चीज़ें क्लियर नहीं हुई हैं तो कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं आपको कमेंट में इसका रिप्लाई कर दूंगा और पॉसिबल हुआ तो इसका मैं एक फोटो खींच करके यानी कि अच्छे से लिख करके मैं आपको Telegram पे भेज दूंगा, ठीक है।
तो मैं अगर बात करूं इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ट्रोपोस्फेयर और स्ट्रेटोस्फेयर, इनके ट्रोपोस्फेयर स्ट्रेटोस्फेयर इनके जो बीच के जोन को सेपरेट करता है उसे हम क्या बोलेंगे, तो हमने बोला था टी से शुरू करेंगे, तो टी से कौन शुरू है, बस यहाँ पर ट्रोपोपॉज है, यानी कि हमारा जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ट्रोपोपॉज, यानी कि इसका जो आंसर हो जाएगा वो हमारा बी आंसर जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। तो आई होप कि ये भी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे और अभी ऐसा कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में अगर पूछा जाता है तो आप उसे आंसर कर पाएंगे, उसका आप क्लियर तरीके से जवाब दे पाएंगे। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर टेंथ के, जो कि हमारा अंतिम क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, the International Space Station orbit in the thermosphere between and kilometre. मतलब ये पूछ रहा है कि आपने देखा होगा कि हमारे जो व्योम नट्स हैं उनको र-, उनको रसिया क्या कर रहा है, ट्रेनिंग दे रहा है। तो अपने यहाँ भारत में वो व्यवस्था नहीं है कि मतलब वो जाकर के जीरो ग्रेविटी पे, अ, बोल सकते हैं ट्रेनिंग कर पाएँ। तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, हमें रसिया के पास जाना पड़ता है या फिर हमें अमेरिका के पास जाना पड़ता है। अभी जो चाइना है वो भी ऐसा कुछ बना रहा है अपने लिए। तो अगर मैं बात करूँ ये जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन होते हैं वो कितने डिस्टेंस पे बनाए जाते हैं, वो कितने किलोमीटर की ऊंचाई पर बनाए जाते हैं, तो उसका राइट जवाब हो जाएगा 350 एंड 420 किलोमीटर, यानी कि 350 से 420 किलोमीटर के ऊंचाई पर हमारे जो है वो अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन जो है वो बनाए जाते हैं, जहां पर हमारे जो अंतरिक्ष यात्री हैं वो जाकर के क्या करते हैं, अपनी ट्रेनिंग करते हैं। तो आई होप कि इस 10 क्वेश्चन जो है वो आपको बिल्कुल क्लियर से समझ में आए होंगे। अगर आए हैं तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ तक आपने वीडियो को अटेंड किया इसके लिए आपका काफ़ी सारा धन्यवाद। तो thank you for attending the session guys, please do like and do share with your friend and do subscribe our channel also. You can join our Telegram defence student community. यहाँ पर मैं इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो बिल्कुल पोस्ट कर दूंगा शाम तक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।